Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. आज के जो gk क्वेश्चंस हैं, gk questions with answers in Hindi language, और ये जो gk क्वेश्चंस हैं इनका टॉपिक है 1857 ki kranti, 1857 रेवोल्यूशन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने इस video में कलेक्ट किए हैं आपके लिए, जो कि आपके कंपटीशन एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। क्योंकि ये जो क्वेश्चंस हैं ये सभी क्वेश्चंस मैंने प्रीवियस एग्जामिनेशन से कलेक्ट किए हैं। लाइक, अ, यूपीपीसीएस में ये कुछ, कुछ क्वेश्चन किए गए हैं, अ, यूपीएससी में कुछ क्वेश्चन किए गए हैं, एसएससी, बैंकिंग, रेलवे, सभी से मैंने कुछ कुछ पो-, अ, जो क्वेश्चन है वो कलेक्ट किए हैं। वैसे इसके अलावा और भी क्वेश्चन इसमें इंपॉर्टेंट बनते हैं जो मैं आगे वीडियोस अपलोड आपके लिए करती रहूँगी। सो चलिए, ये video काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। video स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इसका पहला क्वेश्चन। 1857 ki kranti का मुख्य कारण क्या था? मीन्स अठारह सौ की, 1857 ki kranti क्यों हुई थी? आंसर, अंग्रेजों द्वारा भारतीयों का आर्थिक शोषण, और सेकंड इसका कारण था जो इसकी, अ, चर्बी वाले जो कारतूस का प्रयोग किया जा रहा था ये, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है, 1857 का जो विद्रोह है वो कहाँ से प्रारंभ हुआ था, शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो इसका आंसर होगा मेरठ। 1857 ki kranti या जो विद्रोह है इसका आरंभ या प्रारंभ मेरठ शहर से हुआ था। नेक्स्ट, 1857 ki kranti की शुरुआत कब हुई थी? अभी हमने देखा कहाँ से हुई थी, लेकिन कब हुई थी? तो इसकी शुरुआत 10 मई 1857 से हुई थी। नेक्स्ट, 1857 के स्वतंत्रता संग्राम का प्रतीक क्या था? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये यूपीपीसीएस में ये क्वेश्चन किया गया है। 1857 स्वतंत्रता संग्राम का प्रतीक, आंसर है कमल और रोटी, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट, 1857 ki kranti के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? ये यूपीएससी में ये क्वेश्चन किया गया है, सो इसका करेक्ट आंसर रहेगा लॉर्ड कैनिंग। ये यूपीएससी में क्वेश्चन किया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लीजिएगा। भारत का पहला सिपाही जिसने चर्बी वाले कारतूस को प्रयोग करने से मना कर दिया गया था, एसएससी सीजीएल में ये क्वेश्चन आया हुआ है, आंसर है mangal pandey. नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, 1857 ki kranti के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? ये भी यूपीएससी में ये क्वेश्चन किया गया है। 1857 ki kranti के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? आंसर होगा लॉर्ड पामशर्टन। लॉर्ड पामसर्टन उस टाइम ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। नेक्स्ट, 1857 ki kranti के समय किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? आंसर लॉर्ड कैनिंग नहीं, ओके, जो कि गवर्नर जनरल थे उस टाइम के। नेक्स्ट, 1857 के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सबसे अधिक संख्या कहाँ से थी? मीन्स कहाँ से सबसे अधिक संख्या में सिपाही शामिल थे? आंसर अवध। सबसे ज्यादा संख्या अवध के सिपाहियों की थी।
नेक्स्ट, बैरकपुर छावनी में किसने विद्रोह की कमान संभाली थी? बैरकपुर छावनी, इसका करेक्ट आंसर होगा मंगल पांडे। यह क्वेश्चन आपको घुमा के भी पूछे कि बैरकपुर छावनी से कौन था स्वतंत्रता सेनानी, तो मंगल पांडे। भारत के किस हिस्से में 1857 का विद्रोह हुआ था? तो उत्तरी और मध्य क्षेत्र में, नॉर्थ और सेंट्रल में हुआ था। नेक्स्ट, 1857 के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? सबसे पहला बलिदान किसका था? और इसका भी आंसर होगा Mangal Pandey. Most important question है। 1857 क्रांति में तात्या टोपे ने किस शहर से सैनिकों का नेतृत्व किया था? आंसर कानपुर। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एसएससी में किया गया है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट, 1857 के विद्रोह के बाद भारतीय सेना के नवगठन के लिए कौन सा आयोग बनाया गया था? आंसर पील आयोग। ये भी रेलवे में ये क्वेश्चन किया गया है। नेक्स्ट, वह कौन थे जिन्होंने 1857 के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था? कौन थे? आंसर एस एन सेन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। rani lakshmi bai की समाधि स्थल कहाँ है? ये नॉर्मली ये क्वेश्चन किया जाता है, टेंथ ट्वेल्थ लेवल के एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। आंसर है ग्वालियर, मध्य प्रदेश, rani lakshmi bai की समाधि स्थल। नेक्स्ट, 1857 विद्रोह में rani lakshmi bai ने सैनिकों का नेतृत्व कहाँ से किया था? तो ये आप सभी अच्छे से जानते होंगे, झांसी से, क्योंकि वो थी झांसी की rani lakshmi bai. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ब्रिटिश सेना अधिकारी यूरोज ने किसे कहा था कि यह भारतीय क्रांतिकारियों में अकेली मर्द है? आंसर rani lakshmi bai को। इन्होंने rani lakshmi bai को बोला था कि भारतीय क्रांतिकारियों में ये अकेली मर्द है। नेक्स्ट, लखनऊ विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? लखनऊ से कौन नेतृत्व कर रहा था? आंसर होगा बेगम हजरत महल। बेगम हजरत महल इसका आंसर। नेक्स्ट, 1857 का विद्रोह शुरू किसने किया था? किसने प्रारंभ किया था ये? तो आंसर इसका होगा सिपाहियों ने। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी नोट डाउन कीजिएगा। अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूस से चलाने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई थी? Most important question, answer दिसंबर 1856 में। किस बंदूक का प्रयोग 1857 के विद्रोह में तात्कालिक कारण सिद्ध हुआ था? जस्ट अभी हमने देखा इसका आंसर, अगर आप करते हैं तो कमेंट कीजिए। जी हाँ, इसका आंसर है इनफील्ड राइफल, जो चर्बी से, जानवरों की चर्बी से जो ये राइफल का यूज होता था। मंगल पांडे किस वर्ष ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना में शामिल हुए थे? Very very important question. Mangal Pandey किस वर्ष ईस्ट इंडिया कंपनी में शामिल हुए थे? आंसर 1849 ईस्वी में, 1849 में।
नेक्स्ट, mangal panday सिपाही थे, कहाँ के थे? मीन्स उन्होंने कहाँ पर ज्वाइनिंग या किस बटालियन के वो सिपाही थे? अभी हमने कुछ क्वेश्चन देखा है, उसका आंसर चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री यानी बैरकपुर से चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री के। 1857 ईस्वी के विद्रोह में दिल्ली का नेतृत्व किसने किया था? दिल्ली का, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी नोट डाउन कीजिएगा। दिल्ली का नेतृत्व खान बहादुर खान ने। नेक्स्ट, अजीमुल्ला खां किसके सलाहकार थे? अजीमुल्ला खां किसके सलाहकार थे? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, वैसे सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। आंसर होगा नाना साहब के। अजीमुल्ला खां नाना साहब के सलाहकार थे। सो फ्रेंड्स, ये थे 1857 ki kranti से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। जैसा कि जिस भी एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चन किया गया है मैं आपको उसी क्वेश्चन के टाइम पर बताती आई हूँ। यूपीएससी, यूपीपीएससी या यूपीपीसीएस एंड ssc, railway, सभी जगह से मैंने ये कुछ क्वेश्चंस कलेक्ट किए हैं। 1857 ki kranti कोई छोटी क्रांति नहीं है, इससे रिलेटेड और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बन सकते हैं या हैं। सो, मैं आगे आपको इस पर भी और अदर टॉपिक्स पर भी वीडियोस अपलोड करती रहूंगी। आपकी gk से रिलेटेड इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके लिए लाती रहूंगी। अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को प्रेस कीजिएगा। Thanks for watching.